Welcome to beat the street तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले इंडिया के Spotify के बारे में इंडिया का Spotify यानि सारे कामा के बारे में इस वीडियो में करेंगे कमपनी के Business का Analysis, Fundamentals को समझेंगे कमपनी काम क्या करती है, पैसे कैसे कमारी है Financials कैसे है, कमपनी का Management क्या सोच रहा है और यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए Already share में अच्छे खासे रिटन्स देखने को मिले है लगबग लास्ट यर के लो से अगर अगर अपन compare करें तो 10x रिटन्स देखने को मिल चुके लेकिन अब भी इसमें growth बाकी because of यहाँ पर future जिस industry में काम कर रही है वो बहुत ज्यादा यहाँ पर grow करने वाली है अगर आप हमाया चैनल पर पहली बार आ रहे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाए सबसे पहले सारे कामा के business model को समझ लेते तो सारे कामा बेसिकली एक इंडिया की एकलाथी company है जो music, films, web series, tv serials और retailing में है अभी अपन इसको एक एक को समझते हैं कि यह कैसे कैसे काम करता है जैसे कि अगर अपन देखे तो इंडिया में इनके पास सबसे ज्यादा IP है IP मतलब क्या हुआ IP का मतलब हुआ जो इनके पास जो अपने intellectual property intellectual property क्या होता है जैसे कि आपने कोई music create किया तो या फिर आपने कोई music खरीदा तो उसका right आपको मिल जाएगा मतलब एक तरीके से basically virtual right, virtual asset तो इनके पास 1,30,000 से ज्यादा इनके गाने इनके पास है 61 फिल्म के इनके पास right है टेलिविजिन चैनल में यह लोग लग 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 ग गुजराती और भोजपूरी और साउथ इंडियन चैनल पे काम करते है जहां पे इनके पास 6,000 प्लस hours of television serials है तो इनका सब का rights इनके पास है अचा अब यहां पर राइट्स का मतलब क्या होता है basically एक तो जो stream होता है सभी प्लैटफॉर्म पे मान लीजिए अगर एक music आपका किसी भी platform पे stream होता है for an example आप Instagram के reel होगई या फिर आपका Spotify की streaming होगई तो इनको एक revenue मिलता है तो यूट्यूब से इनको एक revenue मिलता है तो मान लीजिए अगर इनका कोई गाना बिग बॉस में चलाएगा या फिर किसी बड़ी शादी पार्टी या कॉमर्शल पार्टी में चलाएगा तो वह से इनको revenue मिलता है उसके अलावा इस music को recreate हिया जाता है या फिर इसके कोई या पर covers बगेर बनाये जाते है तो भी इनको revenue मिलता है तो basically ये एक royalty business है जो कि existing assets से या पर generate होता रहता है तो बबन इसको समझते है basically company का plan है जो next new music आएगा उसके अंदर 25% market share ये लोग plan कर रहे है monetization क्या कर रहे है basically या पर जितने भी TV platform ये डिजिटल platforms होते है उनको अपना music बेच के उनसे rights का पैसे कमाएंगे उसके अलावा कारवा के अंदर बहुत बड़ा transition आ रहा है अभी कारवा basically क्या है आपका product है जिसमें कुछ गाने pre-installed होते बट ये लोग क्या बोल रहे है कि अब हम लोग क्या plan करने वाले है कि अब सारे गामा की गाने के अलावा सारे गामा की IP के अलावा other songs भी हम लोग डाल देंगे तो basically ये लोग अपने product को platform में convert कर रहे जहांपे आप basically अपने Spotify जैसे सारे गामा का भी खुद का app होगा जो कि आप सारे गामा का भी खुद का app होगा जिस पे आप गाने सुन सकते हो और premium लेके subscription खरीच चकते हो तो इस तरीके से काम होगा फिर copyright societies ये basically अभी IRPS करके कुछ बनाय गया है सरकार ने बनाया है इसका basically मतलब ये है कि जब भी आपका कोई भी गाना बड़ी पार्टीस वगरे में या फिर बड़ी इवेंट में बचता है तो उससे पहले पैसा जनरेट नहीं होता था बट अब ये रूल आगया है कि कोई भी बड़ी commercial इवेंट होती है तो उसमें अगर गाना बजाना है जो कि अगर आपन देखे इनके existing serial content का 25% होता है तो इस तरीके से काम कर रहे है ये लोग थेमाटिक फिल्म और वेब सीरीज पर काम कर रहे है रीजिनल उस पर काम कर रहे है ये गुजरात के अंदर नंबर वन है अगर रीजिनल की बात करें अब बिजनस सेग्मेंट को समझते सबसे पहले जो म्यूजिक सेग्मेंट है जहां पर सारे गामक खुद यहां पर म्यूजिक प्रड्यूस करता है और उसके content rights को own करता है इनके पास लग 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 एक लाग तीस हजार यहां पर गाने है अब अगर आप समझेंगे तो बेसिकली एक लाग तीस हजार गाने कैसे create होंगे तो यहां पर company क्या बोलती कि इतने गानों को अगर यहां पर एक company को बनाना है एक नए music player को यहां पर आना है तो उसको लग बग अगर साल में 200 फिल्म भी आती हो 5 गाने भी आते है अब यहां पर यह क्या हो रहा है अगर आपन देखे तो यहां पर इनका जो target है कि one six of humanity को यह लोग target करना जा रहे licensing partnership with सारे गामा अब मैं अगर आपन को समझाओं मैंने आपको बताए कि basically licensing revenue इनका main business है जासे इनको revenue आ रहा है और सबसे जादा यहां पर है ना high margin वाला business है अगर आपन चमझे तो basically company यहां पर करीबन 283 करोड रुपीज इस business से कमा रही है अब यहां पर अगर आपन देखे तो new music के अंदर भी और overall यहां पर क्या हो रहा है कि जो last year तो यह business है ना अगर अगर आपन समझे तो मैंने आपको बताया था यह लोग कैसे कमा रहे है बिजगली कहीं पर अगर यह गाना stream होता है किसी भी channel किसी भी platform किसी भी जगे पर इनको पैसा मिलता है तो इस तरीके से काम होता है अब अगर आपन देखे तो यह IP creation का काम करते हैं यह क्या करते है बिजगली IP creation में भी बहुत बार खुद create करते हैं या फिर बहुत बार रहे राइट खरीद लेते तो बेसिकल यह लोग तीन साल का track record देखते हैं singer का, music composer का, lyricist का, actors का, production house का, popularity of the music genre का तो इस तरीके से लोग यह पर इनके पार इतना बड़ा data point इतना बड़ा research analyst है कि यह बहुत सार data points को मिला कि यह लोग अपना music select करते हैं तो that is very very important अभी मैं कैसे बता रहूँ यह इतना important क्यू है अगर आपने कोई flop music यह पर acquire कर लिया उसके पैसे दे दिये तो क्यों अगा कि आपका तो पैसा लग गया production में या फिर अना acquisition में बट उससे आप revenue generate नहीं कर पाऊगे तो सई selection of music यह पर आपको बहुत बहुत ज्यादा important है और इस business के अंदर यह पर IP monetization कैसे होता है कि मैंने आपको बता है एक तो third party platforms को दी दिया जाता है third party platforms नहीं Facebook से लेके Instagram, Spotify या फिर कोई भी YouTube बगएर है जैसे की platforms पर आप चला देते फिर retailing कर देते हैं तो इसलिए तरीके से होता है अब अगर अगर आपन देखें तो यह कैसे कमाते हैं अगर आपन देखें तो यह music streaming platform से इनकी जो growth है यहापर आपन देखें 45-40% की growth आई थी और यहापर फॉर्दर येर्स में यह और ज्यादा growth प्लान कर रहें तो यह music streaming इतने लोगों से यह लोग काम करते हैं, जा जा पर इनका यहापर गाना मिलता है, उसके अलावा अगर अगर अपन देखें, TV चैनल्स में भी यह लोग करते हैं, जब इनका ही गाना कोई TV सीरियल के अंदर आता है, तो यहाँ से उनको earnings होती है, उसके अलावा video streaming platforms मे YouTube पे जब गाना चलता है, या फिर other third party websites पे चलता है इनका, तो इस तरीके से भी यह लोग यहाँ पर पैसा कमाते है, तो यहाँ पर company बतारी कि कैसे यहाँ पर 60 million से, इनकी जो growth है, वो 9, मलब अगर अगर आपन देखें, तो यहाँ पर 940, 800 million के आसपास हो गई है, तो इस त आपको बताया, IRPS के बारे में, जो कि यहाँ पर lyricist वगएर है, और इनके लिए भी काम करती है, कि जैसे भी कोई भी गाना बड़ी जगे चलाया गाता है, तो इसका यहाँ पर revenue मिलता है, तो इस तरीके से यहाँ पर काम हो रहा है, और यह अभी एक growing business है, basically यहाँ पर जो fake music of fake platforms पर जो गाने चलते है, उसको tap करने के लिए, तो इस तरीके से किया गया है, फिर इनका music segment है, जो कि Karwa है, अचे कारवा वाला जो segment है, 35 प्लस लोगों के लिए है, और premium segment है, अगर आपन देखें, इन लोग ने कारवा कारियों के लाँच किया है, और अगर आपन देखें इनका जो अभी भी सबसे बड़ा जो mode है, mode of selling है, वो physical mode है, 30,000 प्लस यहापे retailers के साथ काम करते लोग, तो वो अभी business अभी भी यहापे इतना बड़ा breakthrough नहीं लेकर आप है, बट आने वाले समय में, इसका जो conversion जैसे कि मैंने बता है, प्लेटफॉर्म पे होजाएगा, तो पेरेंट्स को जो गिफ्ट दिया जाते हैं, उसमें number one category पे आरा है सारे गामा, तो basically it is the one of the biggest top selling गिफ्ट में से एक हो गया है, तो यह प्लेटफॉर्म पे कैसे होगा, सारे गामा के पास third party के गाने भी चलाएंगे, और यहापे podcast वगरे होगे, streaming होगी, तो इस तरीके से तो योडली फिल्म करके इनका एक वीडियो सेग्मेंट है, जहापे लोग म्यूजिक और टीवी सीरियल बगेर है, यह फिर वीडियो यह फिर मुविस क्रियेट करते हैं, तो इस तरीके से काम करते हैं, गर आपन देखे हैं, कम्पनी ने 16 फिल्म्स रिलीज करी है, 44 मंच के पहले मुवी क्रियेट करी, फिर हम स्ट्रीमिंग पार्टनर ढूनने जाएंगे, हो सकता है कि यहाँ पर स्ट्रीमिंग पार्टनर हमें मना करते, पहले यह लोग स्ट्रीमिंग पार्टनर को यहाँ पर कैप्चर कर लेते हैं, उसी के बाद यह लोग प्रडक्शन में काम कर उसके अलावा यहां पर इनके कुछ मैगजीन वाला भी बिजनिस है तो इस तरीके से काम होते है रेविन्यू फ्रॉम उपरेशन्स लास्ट यह थोड़ा कम हो गया था विकाउस आफ पेंडमिक क्योंकि नया म्यूजिक यह जनरेट नहीं हुआ था म्यूजिक लैसेंसिंग रेविन्यू बड़ी था विकाउस कंपनी लोगबाग पुरानी के गाने को बार बार चला रहे थे और उन कंपन्यों को ज्यादा फाइदा हुआ जिनके पास ज्यादा बड़ा म्यूजिक लाइब्रेरी कॉंटें था पिर इनका जो पैट है वो एकदम से ग्रो हो गया था उसके बीचे क्या सिंपल रिजन है आपने पुरानी ही चीजों को बेच बेच के यह पर पैसा कमाया है जैसी कि मैं आपको बोल रहा हूं कि नहीं गाने तो बने नहीं दे महीं पर अगर आपन देखे तो इसके जो EPS है 64 के EPS के इसाब से भी अगर आप देखोगे तो काफी अच्छे भाव पे एक हाई P स्टॉक है और पैट भी इनका एकदम से ग्रो हुआ है और R.O.C.E. के लेवल्स और R.O.E. के लेवल्स मैंने आपको बताए थी ते डिविडेंट पेइंग कंपनी है विकॉज यह पर एक असेट लाइट मॉडल पर काम करती है इनके ज्यादा यह पर कोई खर्चा नहीं ज्यादा कोई असेट नहीं डेट इनके पास कोई है नहीं कंपनी के मैनेजमेंट की बात करें विकरम महिरा है जो की बेसिकली काफी टाइम से 2014 से इनके साथ है उससे पहले यह बेसिकली Tata Sky और Star TV के साथ थे फिर जो इनके CF हो है जो की 26 साल से इस इंडस्ट्री में बेसिकली अभी तो वह रिटार्मेंट पे एक medical leave पे गए वे तो इस तरीकी से overall मैं आपको बताना चाहरू कि management भी यहाँ पे एक अच्छा खासा है अभी तक तो कोई corporate governance की issues देखे नहीं गए overall rp sanjeev goynka जो basically group है गोynka ग्रूप हर्च गोynka और sanjeev goynka तो उनकी यह management उनकी ownership में company काम करती है अब यहाँ पे थोड़ा बहुत है management discussion and analysis जो कि एक annual report का सबसे important part होता है यहाँ पे तो basically बता है कि इंडिया में जो industry 2.23 trillion rupees की हो जाएगी और अब अगर अगर आपन देखें जो content consume किया गया है वो pre pandemic levels को भी आपे basically यहाँ पे पीछे चोड़ जया गया है उसके अलावा यहाँ पे company बोल रही कि यहाँ पे जो smart tv है अभी 700 लोगों के आसपास आ चुका है जो कि basically यहाँ पे जो next driver of growth है low cost of data है जो कि यहाँ जियों के कारण आया है और यहाँ ट्रेडिशनल और new age story दोनों ही के content create हो रहे है और जिस तरीके से इनका basically business attraction हो रहा है in existing movies जैसे कि Delhi Crime को इनने अपना basically गाना बेचा था तो इस तरीके से भी काम हो रहा है इस business में एक और जो चीज है हमेशा की trigger समझ लेना इनका कोई गाना सारे गामा का अगर कोई गाना या कोई movie अगर यहाँ पे हिट होती है तो यह पर आप समझ लेजी कि उसके share price में movement दिखेंगा है जैसे कि पानी पानी इनका गाना तो जो कि बहुत हुआ था तो बिसकली उसके कारण share price में movement आया है था अपने को हर quarter यह देखना है कि इनके कोई गान है मतलब बेसकली इनका जो music streaming platform है सारे गामा के YouTube channel उस पर देख लिजिए कोई trending song इनका तो नहीं बन गया है मतलब इतना बड़ा hit गाना अगर किसी का आता है या फिर इसनी hit कोई web series इनकी आती है तो इनको फायदा ज्यादा होगा तो यह basically key trigger point है अच्छा यह मैं आपको क्या बता रहो changing media consumption है कैसे यह आ पर आपना music का जो content consume करने का तरीका है वो mobile के और बढ़ता जा रहा है और magazine radio television त इस तरीके से है फिर अगर अपन देखें इंडिया में 12 12 से भी ज्यादा streaming platforms है जो कि 900 tv channels और 360 radio stations के साथ यहाँ पर fight कर रहे है अच्छा सारे काम अगा क्या प्लान है एक तो existing music को monetize करना है बार बार बेचना है नए music create करने का प्लान है दूसरा यह आपर direct to consumer के retail business को बढ़ान और अगर अपन देखें तो total streaming वाला जो business है और यह पर digital वाला जो business है वो एकदम से बढ़ गया है तो streaming business है बहुत ज्यादा growth करें और physical business दीरे-दीरे कम होता जा रहा है तो इस तरीके से काम कर रहे है YouTube, Netflix, Ghana, Spotify वगएरे सब जगे पे काम करता है और वही पे सारे गामा का management का प्लान है कि अभी जो हमारा एक licensing revenue जो सबसे high earning business है जो सबसे बड़ा भी है वो 20% से grow हुआ है तीन साल में अब company का plan कर रहे है overall जो हमारा business है 20-25% की growth हासिल करेगा तो इस तरीके से यह पे company काम कर रहे है अब अगर आपन देखें तो basically इंडिया में केवल 2-6% लोग है जो य अगर कोई non-paid है जो free में काने सुन रहा है वो basically यह पे advertisement जो इसको show होता है उससे advertiser इनको पैसे देता है कुल मिला कि दौनों से इनको revenue मिलता है बट paid subconsumer से ज्यादा revenue मिलता है ज्यादा repeat business आता है तो उससे यह पे काम होता है और उसके अलावा company ने बढ़ा है कि हम लोग न चीजे है और अगले यह पे next year में यह पे 12-15 web series लेके आने वाले और movies लेके आने वाले तो वो सारी चीजे तो ही उसके अलावा यह पे यह सारे serial updates का यह सारा था फिर यह पे आप देख सकते हो basically यह कुन किन songs में सबसे आदा काम कर रहे है तो अभी इनके overall revenue का से आता है के उससे आता है basically सभी उसमें काम कर रहा है licensing revenue जो streaming platforms होता है वो बहुत ज्यादा तेही से बढ़ रहा है और इस तरीके से काम हो रहा है यह इतने लोगों को अपना गाना बेच बेच के पैसा कमाते है ब्रैंड्स को भी बेचते है अच्छा गूगल वगरे को भी बेचते है Google का दिवाली का जो एड़ था उसको इन लोग ने अपना गाना बेचा था और Asian paints वगरे जो यहां पर एड़ आते है अमूल वगरे आते तो उसमें भी यह लोग गाना उनके लिए क्रेट करते हो सकता है या तो उनके लिए क्रेट करें या फिर उनका खुद का ही मतलब है न 21% की growth थी फिर उनकी जो operating income है 27% से क्यों क्यों बढ़ी थी और यहां पर वाय वाय बेसिस पर 38% से बढ़ी थी overall यह जो EBITDA margin रहे 37% की आसपास रहे मतलब एक high EBITDA margin earning business है यहां पर एक और चीज है कि double digit की growth company ने plan करी है अचा उसके अलापर यहां पर overall economy के inflation के कारण यहां पर EB manufacturing business जो होते है other business जो है उसके जितना incur है business यहां पर hit नहीं हुआ है तो इसलिए यहां पर काम हो रहा है अचा पैट margin यहां पर इनका अच्छा कास है और पैट में एक अच्छी-कासी growth है तो double digit growth यहां पर दी गई है अचा company ने करीबान है यहां पर कुछ 300-300 करोड की यहां प कुछ है नहीं इनका because यहां पर इनके पास main assets है वो तो अपना IP rights वगएर हो गया उसके अलावा liability side में इनके पास कुछ भी नहीं है अगर आपन देखे तो company बाग cash ज्यादा है अगर आपन देखे bank balance और cash में काफी rich company है और उसके against में इनके पास liabilities है वो इतनी नहीं है तो overall आप कह सकते हो debt free company है उसके अलावा यहां पर अगर आपन देखे तो operating cash flows किस तरीके से रहे है तो operating cash flows यहां पर positive रहे है अगर आपन देखे 277 million company ने cash generate के operation से वहीं पर अगर आपन देखे H1 FY21 का जो basically revenue है PBT है तो यहां पर अगर आपन देखे PBT का 821 million मतला एक 30% business अपन cash में generate कर पारे overall अगर आप देखो किया तो यहां पर अच्छा कासा यहां पर percentage है तो basically cash generation जो है वो काफी अच्छा है उसके अलावा financing से यहां पर cash flow basically यहां पर negative रहे है because company ने अपनी borrowings वगरे को payment वगरे किया है तो इस तरीके से काम किया है और इस तरीके से काम हो रहा है तो यहा यहां पर इस तरीके से काम करती है तो वापस कुछ की valuation के ratio देखे तो 54 के P पर company काम कर रही है EBIT to EBITDA 37 का है price to book ratio 11 का है अगर आपन देखे इनी फ्रेंट पे तो company यहां पर basically tips industries जो किए immediate PR है उससे ज्यादा high value valuations पर काम कर रही है because of overall जो इनका business है वो comparatively इनका strong है वही पर other entertainment platform firm से देखे like Zee entertainment वगेर या फिर उससे तो भी इनके valuations high है अचा यह पर share holding pattern की बात करें company के share holding pattern में क्या changes है तो promoter ने recently यहां पर stake बढ़ाया है 63% अपना stake हो गया इनका भी FIIs ने भी stake बढ़ाया है और DIA इस ने भी stake यहां लगबग लगबग यहां पर थोड़ा बहुत कम क बढ़ाया है तो इतना share price बढ़ने के बाद भी अगर आप देखोगे तो अगर आप इसका share price देखते हो एक साल से तो यहां पर खतरनाक यहां पर share price में rise देखते हो मिला है 300-500 रुपए से यह भी 4000 के levels पर आ चुका है तो इस तरीके से है अभी यहां पर important बात क्या है तो 2900 का अच्छा support है जहां से बार-बार rebound कर रहा है उसके बाद 3500 का strong support है resistance यहां पर 4500 पर उससे पहले जो resistance के level हो 4200-4300 के आसपास है तो यहां पर इस समय अपने को buy करना चाहिए देखिए अभी quarter results आ गए अच्छे कासे आयते सब कुछ चीज़े अच्छी कासी है तो यहां पर खुछ थोड़ी बहुत buying करके रख लीजिए अगर आप एक साल से लंबे के लिए आप इन्वेस्ट कर रहे है लॉंग टर्म का अगर आप perspective रहते future business में एक new age business में लगाना चाहिए तो यह stock बिल्कुल आपके पास होना चाहिए इंडिया में आज भी streaming platform बहुत कम है अपन यहां पर इतना spotify का use नहीं करते बाहर यह जो podcast अगरे बहुत ज्यादा चल रहा है तो particularly growth तो रहीगी रहीगी company का भी growth का plan है overall management भ रखेंगे कि यहां पर 2-3-4 महीने में 4,500 के level है उसके बाद जो next target अपन रखेंगे 5,000 के रखेंगे और फिर उसके बाद चाड़े 5,000 के तो इस तरीके से यह 2 target पे अपन खेलेंगे और यहां पर staggered bank करेंगे सारी quantity एक साथ एक बाब पर नहीं करीदेंगे दिले दिले सारे गामा पर जो कि एक हिंडिया का spotify है आने वाले समय में एक अच्छा business है और overall valuations यहां पर अच्छे खासे है तो थोड़ा यहां पर cautious होके ही बाय करें चलिए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करें share करें और चैनल को subscribe जरू करें thank you so much